हिमाचल प्रदेश में 18 वर्ष से उपर के लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाने में देश भर में प्रथम स्थान प्राप्त करने पर सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल की इस उपलब्धी के लिए विशेश रूप से समवाद किया. टल हौची, विधानसभा के राजकिय महाविद यलाय सलूनी में कोविड वैक्सीन समवाद का आयोजन किया गया. इसमें पी-म मोदी ने कोरोना योधाओं वा वैक्सीन के लाभार्थियों से बात चीत की. उन्होंने लोगों से बात करते हुए स्वास्थिय का हाल जानने के स पहाडी राजियों के गावों की दिकक्त को भी जाना. उन्होंने कहा कि कठिन भोगोलिक स्थितियों के बाबजूद देश में पहला स्थान प्राप्त करना गौरव का विशय है. इस मौके पर जिला मार्केट कमेटी अध्यक्ष डियस ठाकुर, तहसीलदार सलूनी पवन नायब तहसीलदार विनोद टंडन, प्रधनाचार्य पिंकी ठाकुर अन्य स्टाफ वस एकड़ो लोग मौजूद रहे. अध्यक्ष डिसाटर दायतका, और हम हमने शुक्ति वाळेकी बादे की नोडनी चुक्ति वालेकी ने हमने लगतार स्थान के लिए. और हम सल आपका और मान्य मुप्टे मत्री जीपा बोगती जन्यावाद करते हैं जिनुने हमें समेजुने कर देपल डेटीजी को पलाई स्लाव सुप्रोई और हम जोगे लगाता काम करते हैं